नमस्कार दोस्तों, मैं Avinash Kumar आप लोगों का स्वागत करता हूं मेरे चैनल JS astro vastu में। आज आप लोगों के साथ शेयर करने जा रहा हूं मैं एक इंफॉर्मेशन कि हम लोग कुंडली मिलान में वश्य मिलान कैसे करते हैं। जो सबसे पहले आता है वह है वर्ण मिलान, उसके बाद हम लोग वश्य मिलान का आकलन करते हैं अपने जन्म कुंडली में कुंडली मिलान के लिए। हमने पिछले वीडियो में वर्ण मिलान के बारे में आपको बताया है और आपको अच्छी तरह समझ में आया होगा कि वर्ण मिलान कुंडली के लिए क्यों इतने इंपॉर्टेंट होते हैं कुंडली मिलान के लिए। उसी प्रकार आज का जो टॉपिक है वो है वश्य मिलान। हमारे कुंडली मिलान, हमारे अष्टकूट मिलान में, हमारे गुण मिलान में वश्य मिलान को दो अंक निर्धारित किए गए हैं। वश्य का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? नियंत्रण में रहना। कुंडली मिलान में संभावित दंपति अर्थात वर और कन्या की राशियों का हम लोग तुलनात्मक अध्ययन करते हैं तथा देखा जाता है कि किसकी राशि किसके नियंत्रण अथवा वश में है, ताकि यह निर्धारित किया जा सके कि वर एवं कन्या में विवाह के बाद दाम्पत्य जीवन में कौन अधिक वर्चस्वशाली रहेगा। हम लोग सभी राशियों को 5 समूहों में वर्गीकृत किया गया है। यह आप देख सकते हैं, राशियों के नाम दिया गया है आपको। और जो वो 5 जो भाग हम लोग बनाए हैं, जो वश्य भाग होता है, पहला चतुष्पाद होता है, दूसरा द्विपाद, तीसरा जलचर होता है, चौथा वनचर होता है और पांचवा कीट वश्य होता है। 12 राशियों को इसी के बीच में हम लोग वर्गीकृत करते हैं। सबसे पहले हम लोग समझें कि चतुष्पाद होता क्या है। चतुष्पाद अर्थात पशु, पालतू पशु जो सिर्फ स्वयं के बारे में सोचता है। उसी प्रकार यदि द्विपाद को हम मानव भी कहते हैं, जिसके दो पैर होते हैं, तो द्विपाद क्या होता है? समाज एवं दूसरों के बारे में जो सोचता है उसे द्विपाद कहा जाता है। उसी प्रकार जलचर, जो ऐसे जीव जंतु जो जल में रहते हैं, जो हमेशा बेचैन एवं व्यग्र रहता है। उसी प्रकार वनचर, वनचर में हम लोग सिंह को रखते हैं। वनचर क्या है कि एकांतवासी पसंद करता है और परिस्थिति अनुसार वो कभी कभी हिंसक भी हो जाता है। और लास्ट में आता है कीटवश। कीटवश जो होते हैं वो अपनी भावनाओं को छिपा के रखता है तथा आवश्यक होने पर डंक भी मारता है दोस्तों।
तो इसी तरह संस्कृत भाषा में वश्यम का तात्पर्य होता है किसी का नियंत्रण अथवा वर्चस्व कहलाता है। अब हम लोग देखिए, इस जो भी हमारे कुंडली में 12 राशि होती है उसको हम लोग 5 भागों में डिवाइड करते हैं। तो मेष, वृष और धनु का उत्तरार्ध और मकर का पूर्वार्ध को हम लोग चतुष्पाद वश में रखते हैं। उसी प्रकार मिथुन, कन्या, तुला और धनु का पूर्वार्ध एवं कुंभ को हम लोग द्विपाद अर्थात मानव वश में रखते हैं। उसी प्रकार आपको कर्क, मीन और मकर का उत्तरार्ध उसको हम लोग जलचर वश में रखते हैं और सिंह को हम लोग वनचर वश में रखते हैं और वृश्चिक वो कीट होता है उसे हम लोग कीट वश में रखते हैं। विवाह के लिए कुंडली मिलान के समय इसकी जांच की जाती है। विवाह हेतु वश्य की जांच करने का उद्देश्य भविष्य में पति पत्नी के बीच संभावित अंतर्विरोध एवं टकराव को रोकना है। यदि कन्या की जन्म राशि वर की जन्म राशि के नियंत्रण में हो तो दोनों के बीच उत्तम सामंजस्य होता है। यदि स्थिति इसके विपरीत होगी तो दोनों के बीच आपसी समझ एवं सौहार्द का अभाव बना रहेगा तथा इसकी परिणति दोनों के बीच प्राय लड़ाई झगड़े, मन मुटाव, टकराव आदि के रूप में होती रहेगी। अब हम लोग देखिए जो राशियों का जो वर्ग है उसे हमने यहाँ बता दिया है। अब हम लोग इस जो वश्य 5 प्रकार के होते हैं उनको हम लोग 4 श्रेणियों में वर्गीकृत करते हैं। पहला वश्य हो गया, दूसरा मित्र हो गया, तीसरा शत्रु हो गया और चौथा आपको भक्ष हो गया। वृश्चिक, जो वृश्चिक को छोड़कर सभी राशियां सिंह राशि के वश्य होते हैं, क्योंकि ये राशियां इसके नियंत्रण में रहती है। वृश्चिक सिंह के नियंत्रण में नहीं रहता क्योंकि यह छिद्र के अंदर अथवा मांद में रहते हैं, इसलिए सिंह का वृश्चिक पर वश्य नहीं होता है दोस्तों। किंतु मानव, जो हमारे मानव है, वो सिंह के ऊपर भी नियंत्रण स्थापित कर लेता है अथवा उसे पालतू पशु बना लेता है। आप देखे होंगे वश्य कूट मिलान में सिंह को छोड़कर सभी चतुष्पाद राशियों को मनुष्य के नियंत्रण में माना जाता है दोस्तों। प्रत्येक वश्य की अपनी तथा मित्र श्रेणी की राशियों के साथ दोस्ती होती है तथा शत्रु और भक्ष श्रेणी के साथ हमेशा उसकी दुश्मनी अर्थात शत्रुता होती है। वश्य कूट मिलान में यदि वर का राशि का नियंत्रण कन्या की राशि पर होता है तो उसे अच्छा मिलान माना जाता है। ऐसा इसलिए है क्योंकि हमारे सभ्यता में प्रारंभ से ही हमारा समाज पुरुष प्रधान समाज रहा है।
अतः अष्टकूट मिलान में भी वर का वर्चस्व दाम्पत्य जीवन के लिए अति उत्तम माना जाता है। अब हम लोग देखते हैं कि सबसे पहले हम लोग को क्या करना है, कन्या एवं वर का वश्य निर्धारित करना है। फिर एक सारणी बना लेना है और यह देखना है कि दोनों किस श्रेणी के अंतर्गत आते हैं, अर्थात चतुष्पाद में आते हैं कि द्विपाद में आते हैं कि जलचर में आते हैं कि वनचर में आते हैं कि कीट में आते हैं। मिलान में भिन्न श्रेणी वश्य, मित्र, शत्रु अथवा भक्ष्य के लिए इनके स्वभाव के अनुरूप हम लोग गुण अर्थात अंक निर्धारित करते हैं। यदि दोनों के बीच मान लीजिए मित्रता होती है तो हम लोग 2 अंक निर्धारित करते हैं या हम लोग 2 अंक उसे प्रदान करते हैं या हम लोग कुंडली मिलान करते हैं। यदि दोनों के बीच यदि दुश्मनी हो, शत्रुता हो तो हम लोग 1 अंक प्रदान करते हैं। यदि एक वश तथा दूसरा भक्ष हो तो 1 अंक, यदि एक शत्रु और दूसरा भक्ष हो तो हम लोग 0 अंक गुण प्रदान करते हैं। अब चलिए देखिए, यहाँ पर हमने एक अलग से सारणी बनाई है पांचों के बारे में। मान लीजिए कि वर चतुष्पाद वश में आते हैं और कन्या यदि चतुष्पाद है तो ये अति उत्तम कहलाता है दोस्तों, बहुत अच्छा मिलान कहलाता है। उसी प्रकार यदि वर चतुष्पाद वश में आते हैं और कन्या द्विपाद में आते हैं, इसे हम लोग औसत मानते हैं, औसत मिलान होती है क्योंकि एक पशु होता है दूसरा मनुष्य होता है। उसी प्रकार यदि वर यदि चतुष्पाद है और कन्या जलचर है तो इसे भी हम लोग औसत मानते हैं। गुण व्यवहार अलग अलग होंगे इसलिए इसको औसत दर्जा हम लोग औसत अंक प्राप्त होता है या एक अंक हम लोग देते हैं। लेकिन यदि वर जो आप चतुष्पाद हो और कन्या यदि वनचर होता है तो ये बहुत बुरा मिलान कहलाता है दोस्तों, क्योंकि वर का हमेशा शिकार होगा। हमेशा यदि इस दोनों के बीच यदि कुंडली मिलाते हैं, वर यदि चतुष्पाद है, कन्या यदि वनचर है और हम लोग विवाह उनसे करवा देते हैं तो हमेशा जो कन्या है वर के ऊपर हावी रहेगी। उसी प्रकार यदि वर चतुष्पाद होते हैं, कन्या यदि कीट होती है तो ये भी औसत मिलान कहा जाता है। अब मान लीजिए कि वर द्विपाद है आपको और कन्या चतुष्पाद, तो ये औसत मिलान कहलाता है। उसी प्रकार यदि वर द्विपाद है, कन्या भी द्विपाद है, तो बहुत उत्तम, बहुत श्रेष्ठ मिलान इसको हम लोग कहते हैं। यदि उसी प्रकार यदि वर द्विपाद है और कन्या जलचर है, इसे हम लोग अच्छा नहीं मानते इस मिलान को दोस्तों। उसी प्रकार यदि वर द्विपाद है और कन्या जलचर है तो ये बहुत बुरा। जानवर मनुष्य को हमेशा संकट में देता है, संकट देता है हमेशा, सबसे बुरा कहलाता है। उसी प्रकार यदि वर द्विपाद है और कन्या यदि कीट है तो अच्छा नहीं, ये औसत दर्जे का मिलान हम लोग इसे कहते हैं दोस्तों।
अब हम लोग देखते हैं कि मान लीजिए कि वर जलचर है और कन्या यदि चतुष्पाद है तो क्या आएगा, तो इसे भी हम लोग औसत मिलान कहते हैं दोस्तों। उसी प्रकार यदि वर जलचर है और कन्या द्विपाद है तो औसत से कम इसे हम लोग आकलन करते हैं, अंक देते हैं, गुण मिलता है। यदि वर जलचर है, कन्या भी जलचर, अति उत्तम, सबसे श्रेष्ठ कहलाता है। उसी प्रकार यदि वर जलचर है और कन्या यदि वनचर है तो इसमें हम लोग उसे औसत मिलान कहते हैं, उसे हम लोग एक अंक प्रदान करते हैं दोस्तों। उसी प्रकार यदि वर जलचर है, कन्या कीट है तो ये भी औसत मिलान आता है। अब यदि मान लीजिए कि वर जो लड़का है, जो पति है, वो यदि वनचर है, कन्या चतुष्पाद है, बहुत बुरा, क्या कि जानवर चतुष्पाद को खा जाता है दोस्तों। आप जानते हैं सिंह चतुष्पाद को खा जाएगा, क्या ये पालतू पशु हो जाते हैं, ये हमारे जंगल में रहने वाले और कभी कभी हिंसक हो जाते हैं, तो इसीलिए इसे बहुत बुरा माना गया है। उसी प्रकार यदि वर वनचर है और कन्या द्विपाद है, यह भी बहुत बुरा माना जाता है। वर वनचर है, कन्या जलचर है, तो ये औसत दर्जे का मिलाने से हम लोग कहते हैं। यदि वर वनचर है और कन्या भी वनचर है, सबसे सर्वश्रेष्ठ उत्तम मिलान होता है। उसी प्रकार यदि वर वनचर है, कन्या कीट है, तो इसे भी हम लोग बहुत बुरा मानते हैं दोस्तों अपने कुंडली मिलान में। अब देखिए यदि वर यदि कीट होता है और कन्या चतुष्पाद तो औसत मिलान। वर यदि कीट है, कन्या द्विपाद, औसत मिलान। वर यदि कीट है, कन्या जलचर, इसे भी औसत मिलान। लेकिन वर यदि कीट है, कन्या यदि वनचर है, तो ये बहुत बुरा मिलान करते हैं। यदि ऐसा हमारे कुंडली मिलान में आता है तो हम लोग शादी के लिए ना बोलते हैं। उसी प्रकार यदि वर कीट है और कन्या आपको भी कीट है तो सबसे सर्वश्रेष्ठ मिलान कहलाता है। यहाँ कुछ हमने नोट्स आपको बना के दिया हुआ है, देख लीजिए। यदि दोनों के बीच मित्रता हो 2 अंक, ये दोनों के बीच शत्रुता हो तो 1 अंक। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसे आप जरूर ध्यान से सुने और हो सके तो कहीं नोट कर लें। यदि एक वश तथा दूसरा भक्ष हो तो 1 अंक तथा यदि एक शत्रु तथा दूसरा भक्ष हो तो हम लोग 0 अंक अर्थात 0 गुण प्रदान किया जाता है हम जब कुंडली मिलान करते हैं। इसी प्रकार आप यदि किसी भी वर कन्या की कुंडली आपके पास आती हो या आप अपने से मिलाना चाहते हैं, यदि आपके पुत्र की शादी करना चाह रहे हैं, किसी की कन्या की कुंडली आपके पास आती है तो आप इस प्रकार मिलान करके देख सकते हैं कि वर किस वश में आ रहे हैं, कन्या किस वश में आ रहे हैं, दोनों का मिलान उत्तम है कि नहीं, औसत है कि नहीं। यदि बुरा है तो नहीं करना चाहिए दोस्तों। हमें आशा ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। यदि अच्छी लगी तो कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें, साथ में लाइक और शेयर करना कदापि ना भूलें दोस्तों। और मैं साथ में ये भी कहना चाह रहा हूं कि यदि किसी प्रकार की यदि आपको कुंडली मिलान के सिलसिले में कुछ भी समस्याएं आ रही है, यदि आपको कुछ भी नहीं समझ में आ रहा है या कहीं भी आपको थोड़ा सा भी डाउट हो रहा है, तो कृपया आप हमारे चैनल में आके हमारे कमेंट बॉक्स में आप कमेंट करें। मैं कोशिश करूंगा आपके कमेंट का जवाब देने का। तो फिर हम लोग अगले वीडियो में एक और नए गुण और एक और नए कूट के बारे में चर्चा करेंगे, वो है आपको ताराकूट। ताराकूट हमारे जीवन में बहुत ही, कुंडली मिलान में बहुत इंपॉर्टेंट और प्राय जीवन में बराबर ये मुहूर्त के लिए आप कोई अच्छे बिजनेस करने जा रहे हैं, कुछ नया फैक्ट्री खोलने जा रहे हैं, इसके लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है। यदि आप कोई नया स्टाफ रख रहे हैं उसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट तारा चक्र, नव तारा चक्र होता है। तो अगला वीडियो भी आप जरूर देखिएगा दोस्तों। तो जय माता दी, धन्यवाद दोस्तों।